हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो चलिए बनाते हैं arrowroot ke papad. तो कोई भी कटोरी, कोई भी कप या कोई भी ग्लास ले लें जिससे आपको अरारोट लेना है। तो मैंने छोटी कटोरी अरारोट ले लिया है। इसको छान के ही यूज करें, हो सकता है इसमें कुछ हो, कोई भी इम्प्योरिटीज़ होंगी तो वो निकल जाएंगी। इस तरीके से अरारोट को छान लेना है। फिर इसमें आपको दो कटोरी पानी ऐड करना है। पानी उसी कटोरी से ऐड करना है जिस कटोरी से आपने अरारोट लिया है। तो फिलहाल अभी हम इसमें दो कटोरी पानी ऐड कर रहे हैं और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हम सब जानते हैं कि अरारोट जो है वो नीचे तली में बैठ जाता है, तो इसलिए इसको बराबर कंटिन्यू इस तरीके से मिक्स करना है। और बिल्कुल दूधिया बैटर आपको मिल जाएगा, यानी दूध जैसा बैटर आपको मिल जाएगा। नीचे तली में चिपका हुआ है उसको छुटा लेना है, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना भूल गए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करने, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले और आप वीडियोस देख पाएँ। papad की कई सारी रेसिपी मैंने चैनल पर डाली हुई हैं, आप देख सकते हैं अलग अलग तरीके के papad. और दो कटोरी पानी हमने इसमें ऐड किया था जब हमने अरारोट को घोला था, और अभी इसमें हम चार कटोरी पानी और ऐड करेंगे, तो लगभग छः कटोरी पानी हमें ऐड करना है, यानी जितना अरारोट है उससे छः गुना पानी आपको इसमें मिक्स करना है। इस तरीके से मिक्स करेंगे और अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आगे और भी पानी ऐड कर लेंगे। फ़िलहाल ऐसा बैटर हमें लेके तैयार कर लेना है। और अब इसमें डाल देंगे नमक स्वाद के हिसाब से और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा आप देख सकते हैं दूध जैसा बैटर जो है ये अरारोट का बैटर तैयार हो गया है। अब फ्लेम को ऑन करना है और हाई फ्लेम पे इसको कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स करना है। अरारोट है बहुत जल्दी जम जाता है, आपको पता होगा, और इसलिए आपको इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। चम्मच से चलाएंगे तो हो सकता है ये बीच बीच में लग जाए कहीं भी, या फिर एक जगह पे जम जाए दूसरी जगह पे ना जमे। तो इस तरीके से आपको मिक्स करते हुए अरारोट को उबालना है। तो आप देख सकते हैं बीच बीच में ये इसमें इस तरीके से थक्के से जम गए हैं। तो चम्मच से नहीं चलाना है इसको। इस तरीके से आपके पास अगर ये मिक्स फेंटने वाला विस्क है, जो भी बोलते हैं आप इसे, ये है, तो इससे अगर आप चलाएंगे इसको तो बिल्कुल भी लम्स गांठें इसमें नहीं पड़ेंगी। हाई फ्लेम पे इसे बॉईल करना है, कंटिन्यू चलाते हुए बॉईल करना है। तो फ्लेम को तब तक हाई रखना है जब तक कि इसमें बॉईल नहीं आ जाता है। बॉईल आने के बाद फ्लेम को चेंज करेंगे, तब तक कंटिन्यू हाई फ्लेम पे इसको हम इस तरीके से मिक्स करते हुए चलाएंगे। लगभग दो से तीन मिनट लग जाते हैं इसमें बॉईल आने पे। बॉईल आने से पहले ही आप देख सकते हैं ये इसकी कंसिस्टेंसी जो है गाढ़ी होने लगी है, तो बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है इस तरीके से ये। और अभी मैंने इसमें एक कटोरी पानी और ऐड कर दिया। मुझे लगा कि बैटर गाढ़ा हो रहा है तो इसलिए एक कटोरी पानी मैंने ऐड कर दिया है। तो ऐसा नहीं है कि पानी अगर कम हो जाता है तो आप इसमें ऐड नहीं कर सकते हैं, ऐड बिल्कुल कर सकते हैं। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा पानी हो जाएगा तो आपको अरारोट को और ज़्यादा तक पकाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं मुझे इसे मिक्स करते हुए। पाँच मिनट बाद इसमें बॉईल आ गया है और अब इसे हमने लो फ्लेम पे लगभग पाँच से सात मिनट और कुक करना है। जब तक कुक करना है, जब तक ये इस तरीके से गाढ़ा बैटर तैयार नहीं हो जाता है। कलर भी चेंज हो जाता है, पहले हल्का मैला कलर होता है, लेकिन जैसे जैसे पकता जाता है, कलर फिर वाइट होने लगता है इसका। तो कंटिन्यू आपको यहाँ पे 12 से 15 मिनट अरारोट को कुक करना है और आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट बैटर हमें मिल जाता है इस तरीके से। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी दो से तीन मिनट और कुक करेंगे और दो से तीन मिनट में इस तरीके से ये लो फ्लेम पे गाढ़ा हो गया है और अब हम यहाँ पे डाल देंगे डिली लीव्स यानी कि सोए के पत्ते। यहाँ पे सोया की जगह पे आप धनिया या फिर कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। चिली फ्लेक्स डाल देंगे एक चम्मच एक चम्मच जीरा डालेंगे। नमक हमने पहले ही ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्लेम को बंद कर देंगे। ठंडा करना है अब इसको आपको, बहुत ज़्यादा ठंडा अगर आप करेंगे तो जम जाएगा। हल्का गर्म जब ये रहे, हल्का गर्म बिल्कुल, इसमें से भाप निकलनी बंद हो जाए और ये टच करने लायक हो जाए, तभी आपको इसके पापड़ बना देने हैं, तभी अच्छे से पापड़ बनेंगे, नहीं तो ये जमने लगेगा। अब पापड़ों में थोड़ा सा हम घी ऐड कर देंगे ताकि पापड़ जो है वो लंबे समय तक चलें और जब इनको हम पोलोथीन पे या कपड़े पे फैलाएँ तो उस पर चिपके ना और बहुत आसानी से छूट जाएँगे ये। नहीं तो जगह जगह जहाँ भी पापड़ आपको बिछाना है, पापड़ आपको फैलाना है, वहाँ पे आपको घी लगाना पड़ेगा बार बार। अगर इसमें एक चम्मच घी ऐड कर देते हैं तो फिर पापड़ पे आपको घी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक चम्मच बैटर डालेंगे और इस तरीके से फैला देंगे। हल्का सा प्रेस करना पड़ेगा। ठंडा हो गया है बैटर। अगर बिल्कुल गर्म और भी गर्म होता थोड़ा ज़्यादा ही तो फैलाना भी नहीं पड़ता। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे और इस तरीके से फैला देंगे, बराबर के पापड़ बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है और आपको ये पापड़ की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले और आप वीडियोस देख पाएँ। मेरे चैनल पर कई सारी छोटी मोटी अच्छी अच्छी सी, बहुत सस्ती सी और बहुत आसानी से बनने वाली रेसिपीज़ अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं। पापड़ की ढेर सारी रेसिपी भी मेरे चैनल पे हैं तो उन्हें भी आप देख सकते हैं। तो सारे के सारे पापड़ इस तरीके से हम फैला देंगे और लगभग चार से पाँच घंटे बाद इन्हें हमें उलट देना है, यानी पलट देना है। जब ये ऊपर से हल्के से सूख जाएँगे, टच करने पे हाथ में नहीं लगेंगे तो इन्हें हम पलट देंगे। तो इसी तरीके से उलट पलट के आपको दो दिन इन्हें धूप में सुखाना है और सालों साल के लिए स्टोर कर लेना है, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे।